अगर धनवंतरी की पूजन करता है धन तेरस के दिन कार्थिक महिने में पढ़ने वाली सुन्दर त्रियोध शीति थीपो जो धनवंतरी की पूजन करेगा उसके घर से लच्छमी कभी बाहर नहीं जाए भगवान विश्णु कहते हैं सुनो किसान मैं आपको धनवंतरी पूजन का विधान बताता है भगवान कहते हैं किसान सुन्दर अकृष्ण पक्षिक की त्रियोध शी को कार्थिक के महिने धनवंतरी देव का पूजन धन तेरस का पूजन माना जाए सुनो किसान एक सुन्दर भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर ना मिले सुन्दर जल से लीपन करकर वहाँ एक सुन्दर चोख को पूर कर आप सबी को ग्यात होगा कि चोख पूर्णे में रांगोली का प्रयोग नहीं होता आप लोगों को मालूम होगा चोख पूर्णे में आटा और हल्दी का प्रयोग होता है क्योंकि आटा सम्रक्धी को बढ़ाता है लच्मी बेभाव को बढ़ाने वाली हल्दी होती है इसलिए जब चोख पूरा जाता है घूमी पर तो चोख पूर्थे समय आटा हल्दी का प्रयोग करते हैं थोड़ा सा चावल का दाना या ग्यहूं का दाना रख दिया जाता है उसके उपर एक सुन्दर चौकी एक चौरंग एक पाटा रख दिया जाता है भगवान विश्णु बता रहे हैं किसान को दन तेरस के पूजन का बढ़ा है और जो भगवान विश्णु ने बताया है वही पूजन का बढ़नन आप दोक सिवण कर रहे हैं जो विधान लगाएं उस पाटे पर एक सुन्दर लालबस्त्र धारण करा दें लालबस्त्र विच्छा दें एक थाली लें उस थाली पर कंकू से रौली से कंकू से गिला करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का एक का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो वो क्वाइन लें उसको थाली के अंदर रग स्वस्तिक के ऊपर फिर उसका इस्मर्ण करें आटे के साथ दिये बनाए एक ठाली में एक कलेट में घी के दिये बनाए और उसमें सुन्दर बाती को लगा ज्यां दीजिए का इसमें जो बाती लगेगी वो लंबी बाती लगेगी लच्मी जी की फूजन में जितनी भी बाती लगे वो लंबी मारत गी के दिये लगा दें साथ साथो दियों को परजुलित कर लें प्रगट कर लें एक दिया तेल का लगा दें तेल का जो दिया लगाया है जहां पर आपने सिक्का रखा है उसका लेप टेंट बतलब आप इसे बेट़े हो तो आपका सीदा हाथ की और आप तेल का दिया लगोड़े और जो साथ दिये आपने लगाए हैं वो लचमी जी के राइट हैंड मतलब आपका लेट हैंड होग भज़ा है लचमी जी का राइट हैड हैंड होiliKALLP आपने प्रजुलीत करें हैं, सुन्दर ठाली जो आपने पूजन के तयार करी है, उसमें कुणकू, रोली, हल्दी, अभीर, गुलाल, चंदन, मौली, लाल धागा, मौली, अमर बिल के तुकडे, कमल गटे, हल्दी की गाट, सुन्दर भाव में उसको रख, जल का पात, सुन्दर आनंद से, जो क्वाइन, चांदी का और देशी क्वाइन आपने जो रखा है, उसका जल से पूजन करें, लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है, पर धन्तेरस की पूजन का जो समय है, वो प्रदोष काल से प्रारम हो जाता है, तब से प्रारम हो जाता है, प्रदोष क्योंकि शिव के द्वारा निर्मी थे, लच्मी पूजन का, महरत, क्वाइन का पूजन करें, कंकु आधि नाड़ा है लक्षा है उसको लपेटना प्रार्म करें और उसको लपेट है पहले चांदी का सिक्का लपेट बेशाज पिर event रेसी सिक्का जो आपने रखा a एक दो पाँच दसका जो सिक्र रखा उसको लख लें फिर वापिस उस्तर जल का छिटा देकर उसका पूजन कर लें हल्दी, रोली, मौली, चंदन आधिक लगाकर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के उपर जो दो सिक्के रंक में साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणेश जी का भी स्मरण करते है है रिदी सिद्धी के दाता श्री गणेश जी महराज आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुवेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान करें नारायन को लेकर सदा विराजमान रहें चावल छोड़ते जाएं और बाबा से विंती करते जाएं माता लच्मी से जब चावल पूर्ण छोड़दे में पूजन पूरी तरह से हो जाए तब महराज साथ सुन्दार आनंद से अमर बेल के तुकड़े अमर बेल व्रक्ष पर पीले कलर की बेल चलती है पीली उसमें पत्ते नहीं होते हैं वो किसी वी विरक्ष पर ढली रेती है वो अमर बेल घ्ला ते अमर बेल लक्षमी पूजन में सम्रद्धी के लिए मकान के महुरत के समय पर ग्रह प्रवेश के समय पर बहुत कार्या अच्गाना फिर वो अपने आप थलती चली जाती है उसी तरह हमारे यहां भगवान से यह करते जैसे आमरबेल बिना पानी पड़े सब्सक्राइब किसी डालधी जाए पनप जाती एपड़ती चली जाती ऐसे अमरे घर में बेबाव लचमी बढ़ती ही जाहा है अमर्बेल के साथ तुकड़े कंबल गटे साथ हल्दी की गठान साथ माता लचमी को समर्पित करो कि दो तोनों हातों में हल्दी पिसी हुई लीजिए और माता लच्छमी के ऊपर उसे चड़ाना प्रारम कर दीजिए। साथ बार पिसी हुई हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दें। अपनी मनों कामना करकर अपने घर में माता लच्छमी को गडाजमान कर दें। जब हल्दी पूर्ण चड़ जाए हाथ में कूंकू ले लीजिए रोली ले लीजिए उस रोली कूंकू को भी माता लच्मी को समर्भित करें तब इसके पश्चात सुन्दर जो भी घर में मिष्ठान हो मीठा हो नहीं हो शक्कर हो गुड़ हो जो भी आपके पास में हो खड़ी सक्कर हो वो भगवान को माता लच्मी को भोग रग दी अगर कुछ मीठा बना हो तो मीठा रग दी माराज घर में संपोन पूजन करकर आपके घर में जो देवालाई में भगवान बेठें उनका भी पूजन करिये पूजन करने के बश्चाग आप माता लच्मी से निविदन करिये है मा आप हमारे सदा विराजमान हो आज धन तेरस से रूप चवदस अमावस्या एकम और दूज ये पाँच दिन तक दीपावली का पर्व मनाया जाता है धीप महुस्या मनाया जाता है पूजन करने के बाद जो साथ दिये आपने प्लेट में रखे हैं ठाली में रखे हैं पूजन के लिए घी के उन साथो दियों से माता लच्मी की आरती उतारी उन साथो दियों से माता लच्मी का पूजन करिये माता लच्मी से विंती करिए मा हम आपके पुत्रें मा आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो मा हे वे वहु लच्मी, हे धन लच्मी, हे संतान लच्मी हे मा लच्मी, हे धान लच्मी आप हमारे घर में विराजबार करिए साथ दीप जो परजुलित करें हैं उससे माता की आरती उतारिए फिर माता को जोली पसार कर प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो जब जोली पसार कर प्रणाम करें जोली को अपनी और गिरा लें और माता को नमन करकर जो साथ दिये आपने लगाए हैं उन साथ दियों को अलग-अलग स्थान पर ले जाकर जिसे घर के हॉल में, एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्छमी रखते हो उस स्थान पर एक घर के द्वार के पास में, एक तुलसी के क्यारे के पास में ऐसे अलग-अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया है एक भगवान का जहां पूजन हुआ है लच्छमी की जहां राद न करिये एक दीप भाँ पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में फिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्छमी के उल्टे हाथ और घी का दिया माता लच्छमी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा और जहां आपका उल्टात होगा जहां पर्गी का दियाल के वा माता जिता सीधा हो गया आपका उल्टात की अमाता लच्मी सिनिविदन धे मा करपा साकर करुणा साकर अब भगवान विश्णु के साथ मिराजमान हो अई सी कृपा करें बड़ा उस्सह वड़ा उमंग बड़ा आनंद रखना घर में भगवान विश्णु कहते हैं किसान से एक सान आपने अगर धनवंतरी पूंजन करीये धनतेरस की पूंजन करीये कोई वस्तू, कोई सामगरी अगर आप लेकर आए हो, कोई पात्र लेकर आए हो, कोई तामे का पात्र लाए हो, जो भी वस्तू आप नहीं लेकर आए हो, उसका भी पूज़ी